हेलो दोस्तों, प्राचीन भारत जिसे सिंधु घाटी सभ्यता के रूप में भी जाना जाता है, जिसकी खोज लगभग 3000 ईसा पूर्व में हुई थी। हालाँकि कुछ सबूतों से पता चलता है कि प्राचीन भारत और मेसोपोटामिया के बीच 3200 ईसा पूर्व में व्यापार संबंधों को अच्छी तरह से स्थापित किया गया था।
दोस्तों, प्राचीन भारत या सिंधु घाटी सभ्यता जो सिंधु नदी के आसपास फली फूली, इतिहास के पन्नों के माध्यम से दो प्राचीन शहरों हड़प्पा और mohanjodedo के अस्तित्व के साक्ष्यों के साथ विकसित हुआ। ये दोनों शहर सिंधु घाटी सभ्यता का हिस्सा थे, जो खुदाई के माध्यम से हड़प्पा में पाए गए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता वास्तव में प्राचीन भारत का निर्माण स्थल थी। दोस्तों, प्राचीन भारत की खोज 1920 तक एक रहस्य बनी रही, जब पुरातत्वविदों ने आज के समय के पाकिस्तान में स्थित mohanjodedo में प्रतीकों और लिपियों वाली मुहरों का पता लगाया था। इतिहासकारों ने हजारों कलाकृतियों को खोजा है, जिन्हें इस स्थान पर नरम मिट्टी के मुहरों का उपयोग करने से 500 से 600 विभिन्न प्रतीकों में विभाजित किया गया। दोस्तों, इन लिखित भाषाओं को सिंधु लिपियों के रूप में भी जाना जाता है और वे दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी और विवरण प्रदान करता है। हालाँकि यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि कई प्रयासों के बावजूद इतिहासकार सिंधु लिपियों का अनुवाद नहीं कर पाए हैं। नतीजतन स्पष्ट रूप से हम प्राचीन भारत पर महत्वपूर्ण जानकारी देने से चूक गए हैं जो ये लिपियां प्रदान कर सकती हैं। फिर भी सिंधु घाटी सभ्यता के लिए खुदाई के माध्यम से एकत्रित विभिन्न तथ्यों और सबूतों के आधार पर पुरातत्वविदों इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि प्राचीन भारत की खोज लगभग 3000 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी। हालाँकि हड़प्पा और उस समय की अन्य महत्वपूर्ण सभ्यता मेसोपोटामिया के बीच व्यापारिक संबंध के कुछ स्पष्ट प्रमाणों के आधार पर कुछ इतिहासकारों का मानना है कि प्राचीन भारत की खोज इससे पहले हुई थी। Thank you for watching my video.